बिहार के कई जिले में आग लगने से हाहाकार जैसी स्थिति उत्पन्न हो गई है। खेत खलिहान से लेकर मकान तक जलकर राख हो गए हैं, तो वहीं कहीं दुकान जल रहे हैं तो कहीं किसी का करोड़ों का नुकसान हुआ है। प्रचंड गर्मी है, पारा 44 डिग्री तक पहुंच गया है। इसी बीच तेज हवा के कारण तो कहीं एक छोटी सी चिंगारी की वजह से आग लग जा रही है, उसमें अभी तक करोड़ों रुपए का नुकसान हुआ है। बिहार के कई जिलों में आग लगी की घटना से ग्रामीण परेशान हैं। सिवान, समस्तीपुर, पूर्णिया, बेगूसराय और गया जैसे कई ऐसे जिले हैं जहां आग से लोग परेशान हैं, तबाही हो रही है। और इस बीच अब हालत ऐसी हो गई है कि मासूम जो बच्चियां हैं उनकी भी जान जाने लगी है। जी हाँ, कहीं छह महीने की बच्ची आग की चपेट में आ जा रही है तो कहीं तीन साल की बच्ची की जिंदगी आग की चपेट में आने से खत्म हो जा रही है। पूरी खबर आपको बताते हैं किस तरीके से Bihar जल रहा है। बिहार में आग लगी की जो घटना है वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है और उसको लेकर अब जो गांव वाले हैं, जो पीड़ित परिवार हैं, वो अब सरकार से गुहार लगा रहे हैं कि उनके लिए कुछ किया जाए, उन्हें मदद की जाए, उन्हें मुआवजा दिया जाए। सब कुछ बताते हैं। अब नमस्कार, आप Janta Junction देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे। भयंकर अग्निकांड से अब बच्चों की जानें जाने लगी हैं। जी हां, हाल ही में हमने आपको बेगूसराय की खबर बताई थी जहां छह महीने की मासूम आग की चपेट में आ गई। तो वहीं अब खबर समस्तीपुर से है जहां पहले तो 25 घर जल चुके हैं, 25 घर आग के चपेट में आ गए। और अब ये सब कुछ तब हुआ जब चूल्हा पर एक घर में खाना पक रहा था, एक चिंगारी निकली और देखते ही देखते 25 घर जलकर राख हो गए। लाखों रुपए की संपत्ति और जरूरी कागजात बर्बाद हुए हैं। जैसे तैसे आग पर काबू तो पा लिया गया, लेकिन तीन साल की एक छोटी सी मासूम सी बच्ची को नहीं बचाया जा सका। बाकी ऐसी खबर पहले भी सामने आई थी जहां पूर्णिया के जलालगढ़ में भीषण आग लगने से दो परिवारों के घर जल गए थे। इस घटना में काफी बर्बादी हुई थी। हालांकि वहां के सीईओ ने बताया था कि सरकारी राशि जल्द ही परिवारों को मुहैया करवाई जाएगी। बाकी ऐसे कर करके कभी गया में तो कभी बेगूसराय, कभी सिवान, कभी समस्तीपुर, बिहार के कई जिलों में लगातार आग लगी की घटना हो रही है। इस भयंकर अग्निकांड से लोग परेशान हो चुके हैं, क्योंकि एक तो जैसे तैसे घर चलाने को ये लोग मजबूर हैं, कमाई करते हैं, एक एक चीज इकट्ठा करते हैं काफी मुश्किल से, और एक चिंगारी निकलती है और सब कुछ तबाह हो जाता है। इसी हफ्ते बेगूसराय में भीषण अग्निकांड की वजह से पंद्रह घर जलकर राख हो गए, पंद्रह परिवार बेघर हुए और आग के चपेट में एक छह महीने की मासूम भी आ गई थी। घटना के बाद पूरे गांव में एकदम से अफरा तफरी का माहौल उत्पन्न हुआ। ये घटना बिजली से निकली एक चिंगारी की वजह से हुई थी। शॉर्ट सर्किट से निकली एक चिंगारी के वजह से पंद्रह घर जलकर राख हो गए थे और उसी में छह महीने की एक छोटी सी बच्ची भी आग की चपेट में आ गई थी और उसकी जिंदगी खत्म हो जाती है। इसके पहले भी बेगूसराय में ऐसी ही घटना हुई थी जहां रातों रात गांव जलकर खाक हो गया। जी हां, बेगूसराय जिले के मटिहानी थाना क्षेत्र के सिहमा गांव की खबर थी, जहां करीब 200 परिवारों का घर जला था। आंखों के सामने अपने घर को जलते देखा, पूरा का पूरा गांव जल गया और वजह आग लगी थी। बाकी अब इन मामलों में आम जनता की अगर हम बात करें तो जितना भी नुकसान होता है उसकी भरपाई सरकार से करने की मांग की जा रही है, चाहे वो घर जलने से हो, दुकान जलने से हो या फिर किसानों की खेती बर्बाद हुई हो। अब वो सीएम नीतीश कुमार से ग्रामीण जो हैं वो गुहार लगा रहे हैं कि उनकी भरपाई की जाए, उनकी मदद की जाए, उनके लिए मुआवजा दिया जाए। बाकी अब बेगूसराय, समस्तीपुर हो, पूर्णिया, सिवान, इन सभी जगहों पर जो ये घटना हुई है, अग्निकांड हुआ है, इसको लेकर अब खासकर जो ग्रामीण हैं, जो गरीब परिवार है, उनको सतर्क रहने की जरूरत है। जो आज भी चूल्हा पर खाना बनाते हैं उन्हें ये समझना होगा कि जब भी वो खाना बनाएं उस वक्त एक तो आग के पास किसी बच्चे को ना रखें या फिर आग के पास जहां वो खाना बना रहे हैं वहां कुछ ऐसी चीजें ना रखें जिससे ऐसी घटना हो। बाकी आपको सतर्क रहना है, सतर्कता बरतनी है। और बाकी अब उस पर आगे सरकार क्या कुछ एक्शन लेती है, किस तरीके से लोगों को मुआवजा दिया जाता है, इस पर कोई अन्य जानकारी सामने आती है तो उसे आप तक हम जरूर पहुंचाएंगे। तब तक आप उस पूरे खबर पर क्या कुछ अपनी राय रखना चाहते हैं, अपनी प्रतिक्रिया आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, वीडियो को शेयर कीजिए और बाकी खबरों के लिए बने रहें जनता जंक्शन के साथ। कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।